तो एरपोर्ट से ये सीधी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं मुख्य मंत्री विश्णुदेव साही पहुंच चुके हैं एरपोर्ट और अयोध्या के लिए रवानगी आपको बता दें उनके साथ उपर मुख्य मंत्री भी महजूद है मंदल के साथ और द्याद हाम जा रहे हैं भगवान राम के दर्शन के लिए और वहां पर 36 गड़ की खुशाली के लिए उनसे परात्ना करेंगे उनसे निविधन करेंगे हाँ बेर तो फिमस है भगवान राम अपने बनवास काल में माता सब्री के जूठे बेर खाये थे वाजपरसाद के रूप में सब्री के बेर भी ले जा रहे हैं वहां का जल भी ले जा रहे हैं महुआ का फल भी ले जा रहे हैं अब छतिर गड़ की खुशाली जब बोले तो सब्सक्राइब उसमें आ जाता है राम लला के दर्शन करेंगे पूजा अचना की जाएगी और आयोध्या पहुंच रहे हैं विश्णुदेव साय आज आपको रदे आयोध्या जाएंगे शतिर गड़ का पूरा मंत्री मंडल करेगा भाचा राम के दर्शन जी हां करी लड़ू समेत कई उपहार भी भेट कि जाएंगे तो मुख्य मंत्री विश्णुदेव साय ने कहा कि भाचा राम के दर्शन करने हम जा रहे हैं मुख्य मंत्री इस मौके पर माता शबरी की धर्ती कहे जाने वाले शिवनी नारायंड से बेर फल से भरी टोकरी भी उपहार के रूप में राम लला को भेट करेंगे आपको बता दें कि 22 जनुरी को राम मंदिर की प्राण परतेश्टा के बाद से ही चर्चा थी कि मुख्य मंत्री साय सभी मंत्रियों के साथ आयोध्या जाएंगे साय ने भी कहा था कि जल्द ही पूरे मंत्री मंदल के साथ आयोध्या जाएंगे साय सरकार का यह अयोध्या दर्शन का रिक्रम एक दिन का ही होगा शाम तक सभी मंत्री लौट ताएंगे वहीं इसे 36 कॉंग्रेस ने नौटंग की भी हालकी बताया है तो क्या-क्या भीट कर और सीता फल यानि कि यह सारी चीज़े हैं जो रामलला को भेट करेंगे 36 के मंत्री एक बार फिर से आपको बता दें बेर के फल की टोकरी जो शिवनी नारायन मंदर से लाई गई है विश्णु भोक चावल जो 36 कड का सबसे प्रसिध्ध चावल है वो भी रामलला को भीट क राम भगवान के लिए ननिहाल से जा रहा है तो आपको बता दें एक ही दिन का ये कारेकरम पूरा होने वाला है